नमस्कार दोस्तों, AMAZING ENTERTAINMENT पर एक बार फिर से स्वागत है।
पिछले कई वर्षों से सहारा इंडिया सहारा इंडिया में पैसा लगाने वाले निवेशक अपनी रकम प्राप्त करने के लिए संघर्षरत थे, लेकिन चल रहे मामले की वजह से उनका पैसा अटका हुआ था। हाल के दिनों में सहारा इंडिया ने निवेशकों की रकम वापस करने के लिए दो करोड़ से ज़्यादा की रकम जारी कर दी है। भुगतान की प्रक्रिया के तहत अब निवेशकों के कागजातों की जांच कर उन्हें भुगतान दिया जाएगा। यह सब सहारा इंडिया के चार डायरेक्टर की गिरफ्तारी के बाद सशर्त जमानत मिलने के बाद संभव हुआ है। सहारा इंडिया ग्रुप कितनी जारी की गई राशि? जानकारी के अनुसार छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में सहारा इंडिया के चार डायरेक्टर्स को गिरफ्तार किया गया था। न्यायालय द्वारा उन्हें जमानत इस शर्त पर दी गई कि वह निवेशकों की रकम लौटाने के लिए राशि जमा करेंगे। पता चलता है कि शनिवार को 1772 निवेशकों को देने के लिए दो करोड़ तीस लाख तिरासी हजार छह सौ अट्ठावन रुपये का चेक प्राप्त हुआ है। अब तहसील के माध्यम से भुगतान की प्रक्रिया शुरू की गई है। सहारा इंडिया ग्रुप अभी दिया जा रहा मात्र 25 प्रतिशत। जानकारी के अनुसार प्रशासन के खाते में जमानत की शर्त पर कंपनी के डायरेक्टर द्वारा सात करोड़ रुपए जमा करा दिए गए हैं। रकम वापसी के लिए करीब 4614 निवेशकों का आवेदन छत्तीसगढ़ राजनांदगांव में प्राप्त हुआ है। पहले चरण में सत्यापन के बाद 1772 निवेशकों को जमा राशि का 25 प्रतिशत लौटाया जा रहा है। साथ ही जैसे जैसे आवेदकों के आवेदनों का सत्यापन हो जा जाएगा, सहारा इंडिया द्वारा दी गई रकम का भुगतान किया जाएगा। बताया गया है कि जैसे जैसे सत्यापन होता जाएगा आगे राशि का भुगतान किया जाएगा। एक अनुमान के मुताबिक जितनी राशि कंपनी द्वारा निवेशकों के भुगतान के लिए दी गई है उसमें हर निवेशक को लगभग तेरह हजार रुपये प्राप्त होंगे। सहारा इंडिया ग्रुप पूर्व में प्रशासन कर चुका है लापरवाही। जानकारी के अनुसार पूर्व में प्रशासन द्वारा लापरवाही की गई थी, जिसकी वजह से लोगों को अपनी रकम का भुगतान नहीं प्राप्त हुआ। बताया जाता है कि पूर्व में सहारा इंडिया के चार डायरेक्टर्स को गिरफ्तार किया गया था। उस समय भी जमानत के तौर पर निवेशकों का रकम वापस करने जिला प्रशासन को 10 करोड़ रुपए का चेक दिया गया था, लेकिन जिला प्रशासन ने लापरवाही करते हुए समय अवधि बीत जाने के बाद चेक लगाया, जिससे चेक बाउंस हो गया और निवेशकों का भुगतान नहीं हो पाया।
यह लापरवाही दूसरी बार दोहराई न जाए, इसके लिए जिला प्रशासन अब सहारा इंडिया से प्राप्त रकम जल्दी से जल्दी सहारा इंडिया में जिन आम नागरिक ने निवेश किया हुआ है उनका भुगतान करने जा रही है। मान जा रहा है कि सोमवार को निवेशकों के खाते में रकम भेजी जा सकती है। तहसील वार निवेशक और भुगतान की राशि। राजनांदगांव तहसील में एक हजार बयालीस निवेशक भुगतान की रकम एक करोड़ पिचासी लाख चौहत्तर हजार आठ सौ अड़सठ रुपये। छुरिया तहसील में तीन सौ बारह निवेशक भुगतान की रकम सत्रह लाख तिरसठ हजार एक सौ चौवालीस रुपये। डोंगरगढ़ तहसील में तीन सौ तिरासी निवेशक भुगतान की रकम पच्चीस लाख सड़सठ हजार एक सौ चौंतीस रुपये। छुई खदान तहसील में पैंतीस निवेशक भुगतान की रकम एक लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ तेरह रुपये। सहारा इंडिया द्वारा जमा की गई रकम तहसील बार निवेशकों को देने के लिए तहसीलदारों को चेक जारी कर दिया गया है। साथ ही जिला प्रशासन द्वारा कहा गया है कि इस राशि का भुगतान तहसीलदार निवेशकों के बैंक खाते में करेंगे।
Subscribe for more video and like, share and comment.